नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 27 March 2024 दिन बुधवार, चैत्र मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, द्वितीया तिथि रहेगी शाम को पाँच बजकर छः मिनट तक, फिर तृतीया तिथि शुरू हो जाएगी। चित्रा नक्षत्र रहेगा शाम को चार बजकर सोलह मिनट तक, फिर स्वाति नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा तुला राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य मीन राशि में विराजमान हैं। विजय मुहूर्त का समय होगा दोपहर दो बजकर तीस मिनट से दोपहर तीन बजकर उन्नीस मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण कार्य करना है विजय मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है उत्तर दिशा, तो उत्तर दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मित्रों की मदद से काम बनेंगे, कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी। हर किसी से मन की बात शेयर करने से बचें। धन निवेश में जल्दबाजी ना करें। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, धैर्य रखें। शुभ रंग भूरा। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। वृष राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित काम बनेंगे। लोगों से उलझने से बचें। भाग्य का साथ मिलेगा। अनजान लोगों के भरोसे काम ना छोड़ें। सेहत आपकी ठीक रहेगी। जो लोग बिजनेस करते हैं व्यापार में स्थिति अनुकूल रहेगी। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मिथुन राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। यात्रा से लाभ का योग है। आपके खर्चे बढ़ेंगे। मन में नेगेटिव विचार ना पालें। मित्रों की मदद से काम बनेंगे। व्यापार में बड़े फैसले अचानक ना करें। जरूरी टिप, सेहत पर ध्यान दें। शुभ रंग हरा। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं।
कर्क राशि, आपके खर्चे बढ़ेंगे, काम में आ रही रुकावटें दूर होंगी, करियर को आगे बढ़ाने का समय है। परिवार की बात मानने से लाभ होगा, रिश्तेदारों से मतभेद दूर होंगे, व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग बादामी। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। सिंह राशि, धन लाभ का योग है। आपके काम की स्थिति बेहतर होगी, आपका यश और बढ़ेगा। अपने स्वभाव में क्रोध को हावी ना होने दें। परिवार की कलह दूर होगी। व्यापार में मेहनत को बढ़ाना होगा। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। कन्या राशि, रुका हुआ पैसा प्राप्त होगा, भाग्य का साथ मिलेगा, करियर में सफलता मिलेगी। मन में नेगेटिव विचार ना बढ़ने दें। अपनी योग्यता को बढ़ाने का प्रयास करें। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है संजीव कुमार ठाकुर का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 30 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे, जन्म का समय सुबह पाँच बजकर दस मिनट, जन्म स्थान कटिहार बिहार का है। इनका सवाल ये है कि इनकी कोचिंग अच्छी नहीं चल रही है, इन्हें क्या करना चाहिए। संजीव कुमार जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है, हाँ, नहीं, इनका सवाल ये है कि नौकरी नहीं मिल रही है आ, और कब इनकी नौकरी लगेगी, ये सवाल है। सॉरी, कोचिंग वाला किसी और का सवाल है। तो संजीव कुमार जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है 30 अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे, पाँच बजकर दस मिनट, कटिहार बिहार, इस आधार पे कुंडली तैयार है। आपकी सिंह लग्न की कुंडली है और मकर राशि है। आपका जन्म श्रवण नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी बृहस्पति की महादशा चल रही है, जो अक्टूबर 2021 से अक्टूबर 2037 तक चलेगी और बृहस्पति में शनि की अंतर्दशा दिसंबर 2023 से जून 2026 तक चलेगी। नौकरी कब मिलेगी, ये इनका सवाल है। देखिए, आपकी कुंडली के हिसाब से नवंबर 2024 से और जून 2026 के बीच में नौकरी प्राप्ति का योग है, तो आप अभी से प्रयास करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि नवंबर 2024 से योग शुरू हो जाएगा। बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। चंद्रमा छठे घर में बैठा हुआ है, मन एकाग्र नहीं रहता है, कंसंट्रेट करके आप पढ़ाई नहीं कर पाते। और अगर जॉब चाहिए, मान लीजिए आपको कोई अच्छी जॉब चाहिए जिसके लिए तैयारी करनी पड़ेगी, कोई अच्छा जो है इंटरव्यू देना पड़ेगा, कुछ एग्ज़ाम देना पड़ेगा, तो उसके लिए एकाग्र मन से मेहनत करने की ज़रूरत है। उसके लिए आप खूब मेहनत करना शुरू करिए। छठे घर में चंद्रमा बैठा है, एकाग्रता नहीं बनने दे रहा है, उसके लिए आप प्रतिदिन भगवान शिव को जल अर्पित करें। सुबह जल्दी उठने की आदत डालिए, कोशिश करें कि सुबह पाँच बजे उठ जाएं, स्नान ध्यान करें और भगवान सूर्य को अर्घ दें। उसके बाद घर के पास जो शिव मंदिर हो वहाँ जा कर के भगवान शिव को जल अर्पित करें। नमः शिवाय मंत्र का ग्यारह माला रुद्राक्ष की माला से जाप करें और फिर पढ़ने बैठ जाएं। भगवान की पूजा करके पढ़ने बैठिए तो आपकी एकाग्रता धीरे धीरे बढ़ने लगेगी। और बिना मेहनत किए, बिना जो है पढ़ाई किए अच्छी नौकरी मिलना किसी के लिए संभव नहीं है। तो आपको मेहनत बढ़ानी होगी और जो उपाय बताया आपको, ये उपाय करेंगे तो जल्दी हो जाएगी। और कोशिश क्या करना है, मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर जाना है और अपने घर से बेसन के लड्डू बनवा के ले जाएं, हनुमान जी को भोग लगाएं और गरीबों को प्रसाद बांट दें। ये उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी भगवान की कृपा से नौकरी मिल जाएगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी बर्थ डिटेल और सवाल लिखें, वहां से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तुला राशि, विदेश से जुड़े काम बनेंगे, अचानक कोई अच्छी खबर मिलेगी, प्रोफेशन में सफलता प्राप्त होगी। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें, सेहत का ख्याल रखना होगा, व्यापार में सावधानी बरतें। जरूरी टिप, वाणी पर नियंत्रण रखें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। वृश्चिक राशि, धन लाभ के लिए मेहनत बढ़ाना होगा, कार्यों के अच्छे नतीजे मिलेंगे, करियर को आगे बढ़ाने का समय है, जीवन साथी से सहयोग प्राप्त होगा, मनोबल ऊंचा रहेगा, व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग गेरुआ। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें।
धनु राशि, लंबी दूरी की यात्रा आज ना करें। किसी से बहस करने से बचें। उधार पैसा लेकर कोई काम ना करें। रिश्तों को लेकर चिंता रहेगी। सेहत के मामले में लापरवाही ना करें। व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, हर काम में सावधान रहें। शुभ रंग ऑरेंज। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मकर राशि, करियर पर ध्यान देने का समय है। योजना बनाकर काम करने से लाभ होगा। परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। किसी से कोई बड़ा वादा ना करें। जीवन साथी की सलाह से काम करें। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार के क्षेत्र में मेहनत बढ़ाना होगा। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग नीला। उपाय, किसी गरीब को हरे फल दान करें। कुंभ राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित काम बनेंगे। सुख सुविधाएं जीवन में बढ़ेंगी। घर परिवार को समय देना होगा। यात्रा से लाभ का योग है। महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात होगी। व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग आसमानी। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। मीन राशि, रुके हुए काम बनेंगे। मित्रों की सलाह से बड़े फैसले करने होंगे। करियर के क्षेत्र में स्थिति बेहतर होगी। क्रोध को अपने ऊपर हावी न होने दें। धन लाभ के लिए किए गए काम सफल होंगे। व्यापार में लाभ के योग बन रहे हैं। जरूरी टिप, किसी काम को टाले नहीं। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला समय बहुत शुभ हो, साल बहुत अच्छा बीते। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।